व मैंने करी थी अपनी जिमने पर हाईड रैट सॉलूशन सेरमिक कोटिंग और आप देखिये इसका नतीजा कितना ही शांदर चमक है एकदम शीशे की तरह चमक रही है हमारी जिमनी और इन लाइट में ही आप देख सकते हैं एक तम शाइन मार रही है शीशे की तरह चमग रही है और इसकी कीमत है हलो अबरवन जाटन मिल्स में एक बाफिर आपका स्वागत है और आज के व्लॉग में यह हमारी जमनी घड़ी है तो इस पे हम करने लöyleए हैं सेर toughest कीटिन पेंट प्रोटक्शन के लिए सेर में जड़ूरी है क्योंकि वह हो क्योंकि या कोई भी वाटर हाट वाटर जमा हो जाता है और जो भी शिट होती है बर्ड्स की वो भी एसीड होता है उसके अंदर वो भी पेंट को खराब करता है तो पेंट के आगर नीचे आप खड़े करते हैं उससे भी काफी बार आपकी गाड़ी पेंट को धब्बे पड़ जाते जो मिठते नहीं है उसको बचाने के लिए हम कर में हैं इसपे सेरामिक कोटिंग मैं दिखा देता हूं किससे हम सर्मिक कोटिंग कर रहे हैं यह सैरामक किंग हाई जो की लिएक कि शोलुशन का प्रोडश्वीय। काफी रिव्यू देखिए मैंने इसके काफी अछी है त selfish हैं el mejores बाइक एक बश्रिफ된 के ब़ाय किया है जो कुझने ऐ उसको क्लियर के कि यह नुचकी हई सब शेंपू ने जुद सबसल्ने ने की यह निये है पूर से नहीं एट कि यह क्युदख जच off I तो निक वाशून होगा घ्सपर यह वे बएक्स होगा इस पर सरे माइक्सपर जाट के ठाट साही है सब कुछ अगनाज हो पर आपनाज है सब घर पे कर रहे हैं हम यह सेल्फ सेरमिक कोटिंग कर रहे हैं इसके दोस्प्रे करने हैं आपके बड़ा अगया आपके अगया मैं श्रुक्त हमारी जो जिमनी है पूरी तर अच्छी तरह वाश हो चुकी है और अब ड्राइभी हो चुकी है यह देखिए बिल्कुल चमक गई है पूरा शाइन आ गया है और कोई भी डस्ट नहीं है तो हम रेडी हैं इस पे कोट करने के लिए सेरेमिक कोटिंग कुछ दियर होगा छोड़ना पड़ेगा उसके बाद फिर रब करना पड़ेगा फिर उसके बाद ये बिल्कुत त्यार हो जाएगी कोटिंग के बाद तो गई सबसे पहले हम अपना जो सेरेमिक जो हमारे पार बोटल है उसका स्प्रे करेंगे चारो तरफ स्प्रे कर देंगे ताकि हम इसकी एक लेयर बिछा दें अपनी बोड़ी पे जो गाड़ी की बोड़ी है और उसके लिए हम चारो तरफ स्प्रे करेंगे हलका हलका उसके पाद एक हम ,иковibers का कुलोध का टुकड़ा लेंगे और ईसे हम इसको चारो तरफ फहेला देंगे left-to-right और right-to-left करके ये चारो तरफ हम इसको पूरा गुमा देंगे ताकि एक measure कम से कम इसके पूरी जो whether the paint की अच्वे hunters इसके पोरी beauty the model के बैठ जये तरह से तो आप देख रहे हैं कि इस तरीके से हमें पहला कोट लगाना है और इसको कोट को फिर हम 10-15 मिन्ट के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद माइक्रो फाइबर क्लोथ लेंगे बड़ा सा और उससे फिर रबिंग करेंगे अच्छी तरह रगड़ रगड़ के रबिंग करेंगे और की पूरी शाइन निकाल देंगे उससे ये आपका एक कोट पूरा हो जाता है फिर दूसरे कोट के लिए हम करेंगे 3-4 गंटे बेड़ दो कोट करने के बाद आपकी जो हमारी गाड़ी है एक साल के लिए कम से कम एक साल के लिए पूरी प्रोटेक्ट हो जाएगी प्रोटेक्ट हो जाएगा तो आप देख रेहे हैं आपकी कोई भी ओरी हो तो आप directly मुझे मैशेज करके पूख सकते हैं तो इस तरह से हमें ये layer लगानी है इस ceramic coating की झाल झाल कि नियं दूभकHD कं जिए हीоре सुप्सक्राइब कर भी जिरू के और दो दो झाल सकतनी है कि इसने बोगि कर गोगि की की दिए हुगंगए मजा रहा है बहुत इसल्क के मैसूत हो तो उससे मैसूत है कि हमारी कब कर दो यिए हुगूर्ट के दिए четы ही को proclaim 여ّji, मैं सोल हो इच ही तो आप घर पे भी कोटिंग करो सकते हैं कोई ज्यादा दिकता है ना interpret थोड़ी मयनत है ठोड़ी महनत तो लगेग की जो नहीं हो गहर भर है थोड़ी मयनत थो लगई की सब्सक्राइल के नियुकर लेकिन एक गंटे महतर आप अपने गाड़ी को gimosy को या कोई भी कार को घर पे ही सेरमिक कोटिंग कर सकते हैं और इसकी लाइफ कहते हैं इसकी लाइफ कहते हैं तो गाइस चार बच चुके हैं और हमने जो पहला कोट किया था वह हमने लगबग 12 बजे किया था और अब भी जो सेरमिक का सेकंड कोट लेयर जो हमने किया है चार और लगबख चार गंटे का हमने गैब रखा है दूसरे कोट के लिए और अब जो निकल के आई है इसकी लुक और इतनी सॉफ्ट हो गया है मैं बता नहीं सकता यार एक तम शाइन मार गी आपको दिख रहा होगा शाइन कितनी जबदस शाइन होगी है इसके अंदर शीशे की बहुत ही शाइन कितने जबदस शाइन है बहुत ही बढ़िया तो इस प्रोड़क्ट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप एमजोन से बाइव कर सकते हैं मुझे यह सोला सो का एक बोटल आया है और यह बोटल बहुत चलेगा मालब कि कई बार कोटिं हो चुकी है इसमें अपनी बाइक कोट करें और कोई भी गाड़ी आप कोटिंग कर सकते हैं तो आपको यह ब्लोग कैसा लगा एक कमेंट जरू करना और कोई भी मेरा नया व्यूस है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और अन्तमें दोस्तों राइड हार सब्सक्राइब मैं चैनल झाल चैनल झाल